MP MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मध्य प्रदेश नर्सिंग वालों के लिए डबल गुड न्यूज यहाँ पर रहने वाली है एएनएम और PNST वालों के लिए। जैसा कि विद्यार्थियों आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, पहले हम यहाँ पर एएनएम की बात कर लेते हैं, क्योंकि आपका जो एएनएम कोर्स है उसका फर्स्ट राउंड हो गया था, सेकंड राउंड हो गया था, बट यहाँ पर सीटें वेकेंट रहने के कारण कुछ काउंसलिंग अभी भी बकाया है। और जो आपका थर्ड राउंड होने वाला है एएनएम का, बहुत ही जल्द यहाँ पर फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर, ठीक है, इसके लगभग यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा, तो आपको थोड़ा एक्टिव रहना है। और बात करें अगर हम PNST की, ठीक है, तो चलो PNST का अपडेट भी यहाँ पर देख लेते हैं। एएनएम का आपने देख लिया, अभी कुछ टाइम लगेगा यहाँ पर एएनएम का थर्ड राउंड होने में, ठीक है। अब यहाँ पर PNST का भी देख लेते हैं। अगर आपको एएनएम में यहाँ पर सीट नहीं मिली है तो चिंता बिल्कुल भी मत करना, आप थर्ड राउंड में आपका चांस है। तो PNST का अपडेट भी यहाँ पर चेकआउट कर लेते हैं। सो PNST का अपडेट देखने के लिए यहाँ पर एमपी ऑनलाइन के ऑफिशियल साइट पर हमको आना होगा और यहाँ पर आप काउंसलिंग का अपडेट देख पा रहे होंगे। यहीं से आप PNST का अपडेट देखोगे और यहीं से आप एएनएम का अपडेट देखोगे। तो काउंसलिंग पे जैसे हमने क्लिक किया तो ये रहा आपका DME, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि पहले DME का होगा और फिर उसके बाद DHS का होगा। तो ये डिपार्टमेंट देख लो, ये DME में आपका MBBS हो गया या फिर आपका नर्सिंग हो गया, ठीक है, ये रहा आपका नर्सिंग यानी कि PNST। तो चलो यहाँ पर क्लिक हम कर लेते हैं। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे अपडेट, तो यहाँ है प्रीवियस ईयर का नोटिफिकेशन। अब आप बोलेंगे सर अभी जो एग्जाम हुआ था उसका नोटिफिकेशन कब आएगा, तो मैंने आपसे यही बोल रखा है कि आपको लास्ट नवंबर ये आ चुका है। अब आपको क्या करना है, 4 से 5 डेज विद इन इतना सा वेट आपको कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पर चांस है कि एएनएम और आपके PNST दोनों का राउंड यहाँ पर एक साथ हो, ऐसी संभावनाएं यहाँ पर जताई जा रही है काउंसलिंग को लेकर। यहाँ पर जो आपकी काउंसलिंग बकाया है अभी एएनएम और PNST की, तो दोनों एक साथ यहाँ पर स्टार्ट हो सकती है। अगर नहीं होती है तो फिर आपको पता है कि हम अपना यहाँ पर रिट्वीट कैंपेन चलाएंगे, ठीक है, ईमेल करेंगे गवर्नमेंट को ताकि गवर्नमेंट की नींद खुले। बट आपको थोड़ा यहाँ पर वेट कर लेना है 4-5 दिन का। I hope कि यहाँ पर अपडेट आ ही जाएगा। बस आपका सपोर्ट चाहिए। जिन्होंने सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा है, उनको काउंसलिंग की बहुत ही जल्द अपडेट यहाँ पर मिल जाएगी। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है MKS ACADEMY APP का। सो विद्यार्थियों परेशान आपको बिल्कुल भी नहीं होना है। गवर्नमेंट यहाँ पर एएनएम और PNST दोनों की काउंसलिंग एक साथ कराने के चक्कर में थोड़ा लेट हो रही है, ठीक है। बाकी कोई भी डाउट है तो आप बता सकते हो कमेंट करके। धन्यवाद।